नमस्कार दोस्तों, इस पिक्चर को देख के आप जितना सरप्राइज हो रहे हैं करीब करीब उतना मैं भी सरप्राइज था। लेकिन दोस्तों ये सही बात है, डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ ARREST WARRANT निकल चुका है। और दोस्तों ARREST WARRANT ISSUE किया है डोनाल्ड ट्रंप के मित्र ने, उनके बेस्ट फ्रेंड आप कह सकते हैं, क्योंकि ये न्यूज़ में हमेशा रहते हैं और ट्रंप के साथ इनका नाम हमेशा जोड़ा जाता है। मैं बात कर रहा हूँ ईरान के प्रेसिडेंट HASSANRUHANI का। HASSANRUHANI जो ईरान के प्रेसिडेंट है, ईरान और यूएसए के बीच काफ़ी दिनों से ट्रेड वार चल रहा है और यूएसए ने सैंक्शन के ऊपर सैंक्शंस लगाए हुए हैं और ये सबसे ज़्यादा बढ़ गया तब जब ईरान के एक मेजर जनरल थे ये, उन्हें यूएसए के आर्म्ड फोर्सेस ने मिसाइल के द्वारा, जब ये इराक में थे, कुर्द फोर्सेस के लीडर थे ये, इन्हें मार दिया गया था और यूएसए ने एक्सेप्ट भी किया था। और जब इनकी डेथ की कंफर्म न्यूज़ आती थी तब डोनाल्ड ट्रंप ने एक यूएसए का फ्लैग अपने ट्विटर पे लगाया था और उन्होंने कुछ नहीं बोला था, तो वो अपना विक्ट्री दिखाना चाहते थे। तो लेकिन इनका कद ईरान में बहुत ज़्यादा बड़ा था और इन्हें माना जाता था कि HASSANRUHANI के बाद सेकंड टॉप मोस्ट लीडर यही थे। इसके बाद बहुत गुस्सा था, ईरान ने बहुत से मिसाइल्स भी फायर की थी, लेकिन वो कुछ खास अफेक्ट नहीं कर पाई थी वहाँ बेसिस जो थे यूएसए के। अब ईरान ने क्या किया है, उन्होंने एफआईआर निकाला है। एफआईआर तो नहीं, आप ARREST WARRANT डायरेक्ट निकाला है उन्होंने, और वो उन्होंने फॉरवर्ड किया है INTERPOL को। INTERPOL होती है इंटरनेशनल पुलिस, ये 1923 में फॉर्म हुआ था और इस समय इसके प्रेसिडेंट साउथ कोरिया के एक पुलिस ऑफिसर है। दोस्तों अगले साल INTERPOL का असेंबली होने वाला है इंडिया में। अब ये इंटरेस्टिंग होगा देखने के लिए कि इंडिया इस पे कुछ एक्शन लेती है क्या, लेकिन फ़िलहाल जो INTERPOL को इन्होंने ARREST WARRANT निकाला है, तो ARREST WARRANT होता क्या है INTERPOL के द्वारा? INTERPOL डायरेक्ट ARREST WARRANT नहीं निकालती, वो लिस्ट के तौर पे निकालती है। यहाँ आप देख सकते हैं INTERPOL के वेरियस लिस्ट है, सभी लिस्ट को आप, आ, बाद में पॉज करके सुन सकते हैं। मैं रेड लिस्ट का बता दे रहा हूँ और रेड लिस्ट के लिए ही रिक्वेस्ट किया गया है INTERPOL को कि वो इश्यू करे डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ और साथ ही साथ 35 और लोगों के खिलाफ पे। To seek the location and arrest of wanted person with a view to extradition or similar lawful action. मतलब ये लिस्ट अगर इशू हो जाता है तो मतलब डोनाल्ड ट्रंप को अगर छोड़ दीजिए, कोई नॉर्मल आदमी अगर होता तो उसे अमेरिका से पकड़ के ईरान में लाया जा सकता था, लेकिन यहाँ केस तो पूरा उल्टा है ना। यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के प्रेसिडेंट है। हाँ, वो जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जो है वो अगर हार जाए तो भी ईरान के लिए उन्हें वापस ला पाना तो बहुत मुश्किल है, लेकिन ये इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है। आप इसके आगे भी डेवलपमेंट्स देखेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप इस पे रिएक्ट कैसे करते हैं। अब ये तो मुझे बताने की बात ही नहीं कि वो अरेस्ट होंगे क्या, लेकिन नवंबर में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन आ रहा है और ये देखने के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि डोनाल्ड ट्रंप का स्टेप कैसा होता है। और आप ये गारंटी मान लीजिए कि अगर ये इशू करते भी या फिर ना करते, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप कुछ ना कुछ एक्शन अभी ज़रूर लेंगे। आपने नोटिस किया होगा जनरल के डेथ के बाद अमेरिका कोई भी एक्शन नहीं लिया, नहीं ले रहा है। क्यों? क्योंकि वो वेट कर रहा है इलेक्शन का। इसके ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा कि उनकी फ्यूचर प्लानिंग क्या हो सकती है। धन्यवाद दोस्तों, खुश रहिए, खुशियां बांटते रहिए। जय हिंद। सब्सक्राइब करें अपने चैनल VEER CHARIT को और ज़रूरी अपडेट्स के लिए बेल नोटिफिकेशन आइकन ज़रूर दबाएं।